वेलकम बैक तो वे यूट्यूब चैनल, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है करंट एफियूर्स दोहजार तीज पहला ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टन आप दिख सकते हूँ यहां पर पहला क्वेश्चन यह है तो बहुत इंपॉर्टन क्वेश्चन है यह इसका जो आंसर है आपके पास त्री पोरा मीजुराम तिलंगाना मेगालिया ऑप्शन सी याईनि तिलंगाना इस देर राइट आंसर तिलंगाना स्टेट ने 100 पर संट एचिव किया है जो कि प्रदान मंतरी जन्दन योजना स्कीम इसे रिलेटर कॉश्चन आ सकते हैं चलिए नेक्स क्वेश्चन के वोड बढ़ते हैं मोगारा स्कीम किस स्टेट ने लाँच की है आपके पास ऑप्शन जी बिहार ओडिशा राजस्तान और स्किम मोगारा जो स्कीम है वो लाँच की है ओडिशा ने ऑप्शन बी इस दे राइट आंसर आपसे रिक्वेस्ट है ड्रीम हाई अकैडमी चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिएगा और ये स्कीम के रिलेटेड कुछ बाते हम यहाँ पर बताएंगे आप लोग को स्कीम इसका अप्शन जो है वो कितने साल तक यानि कितने येर्स तक एक्स्टेंड किया गया है आपके पास ऑप्शन है फोर येर्स त्री येर्स टू येर्स वन येर्स इसका ऑप्शन जो है वो टू येर्स है ये स्कीम किसके रिलेटेड है थोड़ा सा यहाँ पर एक्स्प्लेशन है जान लेते हैं एक्स्प्लेशन में चलिए देख लेते हैं अटल बूजन मिशन वि 2025 question number next which team has recently won the IPL 2023 title यहने 2023 का 2023 टाइटल किस team ने जीता इंडियन प्रिमेर लीग का आपके पास options तो मोजूद है आप सही answer बता सकते हूँ जी हाँ आपके पास Kolkata Night Riders option रहेगा गुजराथ Titans, Chennai Super Kings और Punjab Kings तो इसका जो सही answer है वो है Chennai Super Kings MS Dhoni की कप्तांशिप में कैप्टेंशिप में question number next which state government is set to start the one tape, one tree campaign बहुत important है बहुत ज्यादा important है यह question एक बार फिर इस question को दोरा लता हूँ में which state government is set to start the one tape one tree campaign और इसका जो सही answer है वो है उतरप्रदेश उतरप्रदेश is going to start one tape one tree program our campaign next question next question है which boxing champion has been named the global Indian icon at the UK India Awards और इसका जो सही answer है मेरी कौम जी है इसका सही answer है मेरी कौम next question की और बढ़ लेते हैं when was the additive L1 mission launched अदित्य L1 जो mission है वो कब लाच किया गया था आपके पास options है 2nd of September 15th September 1st October 15th October और इसका जो सही answer है वो है 2nd of September ये L1 basically है क्या the L1 mission इसको थोड़ा सा elaborate करेंगे यहां पर elaboration है यहां पर explanation भी दिया है हमने अदित्य L1 mission is scheduled to launch on September 2nd को ये launch हुआ ये याद रखना लाजमी है ये जरूरी है ये याद रखना यहां पर एक और question है which country will host which country will hosted the first ever global AI summit in October 2023 यानि 2023 ऑक्टूबर में जो summit हुई थी AI की वो किस country ने किया था बहुत important है क्योंकि ये इंडिया ने किया था आपके पास option है ये ये निया है जी हाँ इसका सही answer है इंडिया ने किया था first ever global global AI summit 2023 question number next who is the miss earth इंडिया 2023 इससे पहले हम आके बढ़े आप चैनल को subscribe कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ share कर लीजिए और please and please like करना ना बुलिएगा चलिए next question की और बढ़ लेते हैं who is the miss earth इंडिया 2023 2023 miss earth इंडिया किसको मिला खिताब ये तो इसका जो सही आंसर है वो है प्रिया सेन और प्रिया सेन ने last year अगर आपको पूछा जाएगा कि ये प्रिया सेन किस येर की है 2023 की और 2022 की है वनिश का परमार वनिश का परमार जो है वो 2022 की थी miss earth इंडिया और प्रिया सेन 2023 की question next who is the founder of Indian Space Research Organization Indian Space Research Organization इस रो इस साल काफी ज्यादा निवस में रहा वो आप लोग को पता है कि चंद्रियान के successful होने के बाद चंद्रियान 3 जो के successful हुआ और उसके बाद फिर काफी ज्यादा निवस में रहा तो ये पूछा गया है question who is the founder of Indian Space Research Organization तो इसका जो सही आंसर है विक्रम सारबाई है option B is the correct answer आपके पास next question आ रहा है next question है where will the 71st miss world pregnant be held in December 2023 ये related होता है एक show होता है एक exhibition होता है तो ये बहुत important है क्योंकि इसमें कश्मीर का नाम यहाँ पे जोड़ा गया है तो ये December में कश्मीर में होगा 71st Miss World Paganant Mumbai, Delhi, Kashmir और Goa तो कश्मीर में ये होगा और इसका right answer कश्मीर ही है option C is the right answer यहाँ पे explanation भी हमने दिया है explanation ये है the 71st Miss World Paganant will be held in Kashmir, India in December 2023 this was announced by Julia Eric Morale the CEO of Miss World in a press conference held in Kashmir next question which is the smallest state UT in India by area अब के पास options है skim, Goa, 3Pora, Mizoram और say answer है Goa के पास smallest state है Goa in terms of area in terms of area हम कहेंगे तो in terms of area Goa is the smallest state next question है supports से related है इससे पहले भी supports का एक question हमने आपके साह डिसकस किया IPL के IPL के बारे में जो कि IPL 2023 फाइनल के स्टीम ने जीता तो IPL 2023 का फाइनल में फिस्त रिपीट करूँगा जिनाइस परकिंग्स ने जीता था Carlos Alcaraz who won his first Wimbledon title belongs to this country तो आपको ये भी याद रहेगा कि 2023 का जो Wimbledon था तो वो किस ने जीता था Carlos Alcaraz ने दो question बनते हैं तो वो किस मुल्क के थे तो स्पेन के है वो जिहां स्पेन के है वो उन्होंने किसको डिपीट किया याद रख लीजीगा उनके जो रनर अप थे वो थे नवाग जोकविक जिहां नवाग जोकविक को उन्होंने हराया Carlos Alcaraz ने नेक्स्ट के ओर बढ़ लेते हैं विच स्टेट गवर्मेंट लॉच्टड विश्व कर्मा श्रमिक कलियान योजना विश्व कर्मा श्रमिक कलियान योजना तो इसका जो सही आंसर है वो है option D राजस्तान ने लॉच्ट किया था विश्म कर्मा, श्रमिक कल्यान योजना नेक्स्ट क्वेशन के और बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेशन है वट इंडियन, विच इंडियन स्टेट रिसेंटली लांचेट मिशन दक्ष जी हां, दक्ष किसने लांच किया था, मिशन दक्ष to support academically challenged students in classes 3 to 8 in government operated schools मिशन दक्ष किसने लांच किया था, तो ये बिःार ने लांच किया था ये मिशन दक्ष basically होता क्या है, है क्या ये ये mission, बिःार introduced in Mission Daksh to aid around 25 lakh academically weak students तो मिशन दक्ष किस स्टेट का है, बिहार का है, याद रखना ना बुलिएगा नेक्स्ट कुश्चन क्यों और बढ़ लेते हैं जिसका जो सही आंसर है वो है UAE के साथ, United Arab Emirates के साथ, इन्दिया ने tie-up किया है या sign-up किया है, sign-up किया है, Memorandum of Understanding ताकि जो educational ties है, वो strength होंगे नेक्स्ट कुश्चन क्यों और बढ़ लेते हैं नेक्स्ट कुश्चन है यह महा कुम्ब दिव्यंग जन कहां पे held किया गया था तो याद रख लिजेगा, यह वारजानसी में किया गया था और वारजानसी कहां पे है, उतर Πरदेश में है आपके पास options यहां पे मैंने लिखाए, आयोधिया, मत्हुरा, परेया गराज, वारजानसी वारा नसी में है वारा नसी उतरप्रदेश में महापकूंब दिव्यांग जन ये हैल्ड किया गया था इसके बारे में थोड़ा explanation यह पर दिया गया है यह जो महापकूंब दिव्यांग जन है यह है department of Empowerment of Personals with Disabilities जिन लोगों के Disabilities है उनको Empower करने के लिए ये महाकुम दिव्यांग जंग जो है वो उतरप्रदेश में हेल्ड किया गया था Next question के और बढ़ लेते हैं Next question ये है Who inaugurated the festival of libraries in New Delhi जो कि festival of libraries New Delhi में inaugurate किया गया था वो किसने inaugurate किया था आपके पास options मौझूद है तो इसका जो सही answer है वो है इंडिया के President ने inaugurate किया था यानि श्रिमती, द्रोपती, बुर्मू ने उन्होंने inaugurate किया था festival of libraries एक बार फिर आपसे request है कि चैनल को subscribe और वीडियो को like करना ना बूलिएगा In which state is the करपूजा festival celebrated 3, 4, I is the right answer इसके साथ ही ये जो session है वो complete होता है next session कोशिच करेंगे हम आपके पास फिर से ले के आए current refuse का और अगर हुआ possible computers का भी ले के आएंगे और चैनल को subscribe जरूर कर लेजेगा वीडियो को भी like करना ना बूलिएगा Thank you very much